हैं तब देश के स्वास्त इत्यास का एक बहुत अहम आउसर भी है दो दिन बाद 25 सितंबर को आयुश्वान भारत प्रधान मत्री जन आरोगी योजना को दो साल पूरे हो जाएंगे सिर्फ दो साल के भीतर ही इस योजना के तहट सवा करोड से अधिक गरीब मरीजों को मुप्त इलाज मिल चुका है मैं आज इस कारकम के माद्यम से आयुश्वान भारत योजना के माद्यम से गरीबों की सेवा करने वाले सभी डॉक्टरों मेडिकर स्टाप की भी विशेश प्रसमसा करता हूँ सात्यों आज की हमारी इस चर्चा के दोरां अनेक ऐसी बातें सामने आई हैं जिन से आगे की रणदीती के लिए रास्ता और अधिक स्पस्ट होता है अब जैसे देश में हमारे साथ सो से अधिक जिले हैं लेकिन जो आकड़े बहुत बड़े बड़े भाये और चिंता कराते हैं देश को वो सिर्फ साथ जिले हैं साथ सो से अधिक जिलों में से सिर्फ साठ जिले और वो भी साथ राज्यों में अगर हम इन साठ जिलों पर बल दें क्या मैं आप सभी आधरने मुख्यमंतरीजी से सुझाव दे सकता हूँ क्या माली जाब एक साथ दिन का कारकम बनाएं और डेली एक गंटा दे और वर्चुली उस डिस्टिक के जो ब्लॉक है हर दिन एक डिस्टिक में से एक या ब्लॉक कहें तहसिल कहें या तालूका कहें जो भी आपके राज में नाम हो हर दिन एक जिले के एक या दो तहसिल और आपके यहां जितने भी हैं उन सबसे सीधी पुष्टाज करें तहसील के लोगों से, सीधी बात करें, सीधा मालदर्शन करें और ये साथ दिन तक लगातार चला करके सभी ब्लॉक लिवल तक अगर सीधी मुख्यमंत्री वर्चुल कांफरेंस करें तो जुरूर नीचे बात पहुंचाने में एक सीरियसनेस लाने में, सिंसेरेटी लाने में बहुत मदद हो सकती है ये सही है कि भारत में संक्रमन के मामले में लगातार भुद्धी हो रही है और इसलिए कुछ ऐसे प्रवगों की जरुद है लेकिन आज हम हर रोज ये भी सही है कि दस लाग से ज़्यादा टेस्ट भी कर रहे हैं और ठीक होने वालों की संक्याभी तेजी से बढ़ रहा अनेक राज्यों में और राज्यों के भीतर स्थानिय स्तर पर भी कहीं नए-नए प्रवग हुए हैं Best Practices देखने को मिल रही है हमें इन अनुभववों को जादा से जादा सीखना होगा उन अनुभवववों को पौथ साइत करना होगा और ऐसे सुखध अनुभवववों का लाब लेना होगा साथिव बीते महनों में कोरोना के इलाज से जुड़ी जिन सुविदाओं का विकास हम सभी उन्हें मिलकर के किया है वो हमें कोरोना से मुकाबले में बहुत मदद कर रही है अब हमें एक तरफ जहां कोरोना से जुड़े इंफरसेक्टर को तो मजूद करना ही है जो हमारे हेल्ट से जुड़ा ट्रैकिंग और ट्रेसिंग से जुड़ा नेटवर्क है उनकी बहतर ट्रेनिंग भी सुनिस्चित करनी है आज ही कोरोना स्पेसिपिक इंफरस्ट्रक्चर के लिए स्टेट डिजास्टर रिस्पॉंस फंड SDRF उसके इस्तिमाल पर भी एक एहम फैसला लिया गया है कई राज्जों ने इस बारे में आगर किया था अब ये ताई किया गया है कि SDRF के इस्तिमाल की लिमिट को 35 प्रतिशत से बढ़ा करके 50 प्रतिशत कर दिया जाए इस फैसले से राज्जों को कोरोना से मुकाबले के लिए और ज्यादा रासी उपलब्द हो सकेगी एक और महत्वपूर्ण बात मैं आपसे करना चाहता हूँ प्रारंबिक कान में हमने जो लॉकडाउन किये उसका बहुत लाब मिला है दुनिया में भी उसको सरहा गया है लेकिन अब हमें माइक्रो कंटेन्मेंट जोन पर ही बल देना चाहिए जिससे करोना का प्रसार रोकने में मदद मिलेगी और बाकी जन जीवन और गतिवीदियां भी सामाने तौरफेश चलेगी जो एक-दो दिन के लोकल लोकडाउन होते हैं वो कोरोना से रोकने में कितना प्रभावी है हर राज्य को अपने स्तर पर इसका अवलोकन करना चाहिए कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस वेज़े से आपके राज्य में आर्थिक गतिवीदियां शुरूरों में दिक्कत हो रही है मेरा आग्रह है कि सभी राज्य इस बारे में गंबिर्ता से सोचे साथियों प्रभावी टेस्टिंग, ट्रेसिंग, ट्रीट्मेंट, सर्विलन्स और स्परस्ट मैसेजिंग इसी पर हमें अपना फोकस और बढ़ाना होगा प्रभावी मेसेजिंग इसलिए भी जरूरी है क्योंकि जादातर संक्रमन बीना लक्षन का है ऐसे में अफ़ाय उढ़ने लगती है सामाने जन के मन्ने में ये संदे उढ़ने लगता है कि कहीं टेस्टिंग तो खराब नहीं है यही नहीं कई बार कुछ लोग संक्रमन की गंबीरता को कम आकने की गलती भी करते हैं लगते हैं जैसे हमारे केप्टन साब ने कहा तमाम अध्यन बताते हैं कि संक्रमन को रोकने में मास्क की भूमी का बहुत अधिक है मास्क की आदर डालना बहुत मुश्किल जरूर है लेकिन इसको रोज मर्रा के जीवन की एक अनिवार्यता उसको बनाए बिना हम सार्थक प्रणाम नहीं मिल पाएंगे और जैसे उद्दव जी ने बड़ा सिंपल चस्मे का उदान दिया यही तरीके से सोचना पड़ेगा साथ यब बीते अनुभवों से तीसरी बात ये निकल कर आई है कि एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच सेवाओं और सामान की आवाजाही में उस रुकावट से सामान्य नागरी को अनावाशक परेशान होती है इसमें जन जीवन भी प्रभावित होता है और आजी विका पर भी असर पड़ता है मुझे बताया गया है कि आउक्सीजन की कोई कमी नहीं है लिकिन राज्जों के बीच तालमेल बना रहना ज़्यादा जरूरी है ताकि जीवन रख्षक ऑक्सीजन के आवागमन में कोई रुकावट ना आए लगातार मॉनिटरिंग से सप्लाइचेन को बनाए रखने में मदद मिलेगी ऐसे विशेओं पर हमें अफ़ाओं से भी सतरक रहना चाहिए कभी कभी इसका फाइदा ब्लैक मार्केट वाले भी उठाते रहते हैं साथियों भारत में मुश्किल समय में भी पूरे विश्व में जीवन रख्षक दवाओं की आपूर्ती सुनिश्चित की हैं ऐसे में एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच दवाईयां आसानी से पहुँचे ये हमें सबने मिलकर के ही देखना होगा साथियों सैयम, समवेदना, समवाद और सयोग की जो प्रतिवद्धिता इस कोरोना काल में देश ने दिखाई है उसको हमें और आगे जारी रखना है संक्रमन के विरूत लड़ाई के साथ साथ अब आर्थिक मोर्चे पर भी हमें पूरी ताकत से आगे बढ़ना है हमारे साजा प्रयास जरूर सफन होंगे और इसी कामना के साथ आज आपने विस्तार से जो बाते बताई हैं उसमें कुछ करणी ये बाते हैं जो बारत सरकार की टीम भी यहां सारे विशेव को नोट कर रही हैं उसमें जो आवश्यक हैं उसको जितना त्वरा से लागू किया जा सके करने का प्रयास होगा मैं फिर एक बार आप सबने समय निकाला बहुत ही उपियोगी सुझाव दिये और आपमें आपमें जो संकल्प शक्ती दिखाई हैं कि हम इस परिस्तिती को अपने राज में और इन साथ जिलों में बहुत तेजी से हम परिस्तिती को पलटेंगे मैं आपको बहुत बहुत शुक्वामनाई देता हूँ बहुत बहुत धन्यवार